स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल colorfulplates पे। आज की रेसिपी है appam, बिल्कुल साउथ इंडियन स्टाइल में बना रही हूँ, प्लीज़ देखिएगा ज़रूर। और वीडियो पसंद आ जाना लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और नेक्स्ट रेसिपी का भी तो आप ज़रूर इंतज़ार करते होंगे कि क्या-क्या लेने लेकर आने वाली हूँ, तो ये वीडियो पहले देख लीजिए, फिर नेक्स्ट रेसिपी भी बहुत जल्दी वीडियो अपलोड कर दूँगी और आप लोग देख पाएंगे मेरे चैनल में। तो उसके लिए सबसे पहले आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा, ये आप भूल जाते हैं, वीडियो ज़रूर देखते हैं पर सब्सक्राइब नहीं करते। तो चलिए बनाते हैं appam. Appam बनाने के लिए मैंने क्या किया है, urad की दाल जो है भिगो लिया था, एक कप urad की दाल भिगो लिया था और दो कप चावल। तो ये चावल जो स्पेशली इडली वाले हो जाए ना तो appam बहुत टेस्टी बनता है। तो इडली वाले अगर चावल मिल जाए आपको, अमेज़ॉन वगैरह में मिल जाएगा तो आप ख़रीद लीजिएगा बस। और क्या है, चावल और दाल को भिगो लीजिएगा। जैसे इडली का एक बैटर तैयार होता है, बस वैसे ही एक बैटर आपको तैयार करना है। उसके बाद क्या करेंगे, प्याज को छोटा-छोटा काटेंगे, टमाटर को काटेंगे, थोड़ी सी धनिया, थोड़ी सी मिर्ची, बस। और क्या है, बैटर को मिलाइए, थोड़ा सा नमक डालिए, एक चम्मच के करीब करीब सूजी डाल दीजिए और सूजी को जो है कम से कम पाँच से छः मिनट तक फूलने के लिए रख दीजिएगा। और बैटर बहुत थिक हो जाए ना, थोड़ा सा पानी ऐड कर लीजिएगा, है ना, थोड़ा सा पानी ऐड कीजिएगा, ज़्यादा नहीं। इसके बाद appam का एक बर्तन आता है, आप लोगों को पता ही है, तो वो आपको अगर अमेज़ोन में मिल जाए तो वहाँ से परचेज़ कर लीजिए, या फिर आप किसी भी बर्तन शॉप में जाएंगे वहाँ मिल ही जाता है। जैसे इडली का बर्तन मिल जाता है वैसे ही appam का भी बर्तन मिल जाता है, तो इजीली आप परचेज़ कर सकते हैं। इसके बाद क्या है, appam के बर्तन को आप गैस पे रखिए, थोड़ा सा वाइट ऑयल लीजिए, या फिर आप को-, कोकोनट ऑयल यूज़ करते हैं तो कोकोनट ऑयल डाल दीजिए, ठीक है। इसके बाद चम्मच की सहायता से जो है एक एक स्पून उस बर्तन में डालते जाइए, क्योंकि ये बर्तन जो है गोल, मतलब सांचा जो है इसका गोल गोल शेप का होता है। इसके बाद आप क्या करेंगे, थोड़ा सा एक एक चम्मच करके डालिएगा, क्योंकि ये फिर फूलता है। और धीमी आंच में पकाइएगा, ये नहीं कि फ्लेम हाई कर दिया और अंदर से पका नहीं बाहर से पक गया, तो धीमी आंच में जो है आप पकाइएगा ज़रूर। बस देखिए एक एक चम्मच करके डालिए और इसी तरह से जो है, धीमी आंच पे पकाइए। अपने परिवार वालों को खिलाइए, कुछ नया टेस्टी खाने को मिल जाएगा। इडली डोसा तो कितनी बार आप बना के खिला चुके हैं, तो थोड़ा सा appam भी बना के खिलाइए। और अगर रेसिपी बहुत अच्छी लग जाए ना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि आप सब्सक्राइब करेंगे तो मेरे चैनल में ग्रोथ आएगा और ग्रोथ आएगा तो मेरे थाउजेंड सब्सक्राइबर पूरे हो जाएंगे, जो कि अभी बहुत ज़रूरी है सब्सक्राइबर्स बनाना और थाउजेंड सब्सक्राइबर होना बहुत ज़रूरी है, तभी तो चैनल में मेरे ग्रोथ आएगा ना।
तो ये बहुत ज़रूरी है। आप लोग मेरे वीडियोस को देखते हैं, thank you so much, but मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसके बाद देखिए मैंने देखिए पूरा मैंने फिल कर लिया है। इसको कवर करके मैं जो है कम से कम पाँच से छः मिनट या सात मिनट के करीब करीब देखूँ, मतलब एक साइड हो पक जाएगा, फिर नेक्स्ट साइड पकाऊंगी और इसको जो है गर्मा गर्म अपने परिवार वालों को भी मैं खिलाऊंगी और मुझसे सब वाह वाह ज़रूर करेंगे। तो बस इसी तरह से एक साइड में पका दिया ही है, नेक्स्ट साइड पकाऊंगी ढक के बस, और इसको गर्मा गर्म धीरे धीरे करके जो है आप निकालिएगा, क्योंकि ये बहुत हल्के होते हैं तो टूटने का डर रहता है, शेप बिगड़ जाता है ना, तो इसलिए हल्के हाथों से, स्पेशली बटर नाइफ़ से कीजिएगा। अगर आपके घर में बटर नाइफ़ है तो बटर नाइफ़ से कीजिएगा या फिर चम्मच से कीजिएगा, हल्के हल्के हाथों से। बस देखिए रेडी हो चुका है। फिर मैं कहती हूँ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और नेक्स्ट रेसिपी का ज़रूर इंतज़ार कीजिए कि बहुत जल्दी लेके आ रही हूँ। तब तक के लिए बाय बाय।